अगर मेरे पेरेंट्स मेरे को गाली देते हैं तो आपने कहा था कि पर्सनली मत लिया करो। तो जब गाली मुझे पता है कि मुझे दी जा रही है तो मैं पर्सनली कैसे ना लूँ? और जो लोग गुस्से में गालियाँ देते हैं, वो क्यों देते हैं? क्या सोच हो सकती है, क्या साइकोलॉजी होती है इन लोगों की? और इनको दूसरों को गाली देकर क्या मिलता है? तो जो लोग गालियाँ दे देते हैं गुस्से में, वो क्यों देते हैं? क्योंकि गुस्सा तो कुछ और कहकर भी निकाला जा सकता है। कोई किसी को समझता नहीं है और मैं खुद भी इमोशनल होकर कितना कुछ गलत करती हूँ, मैं भी लोगों के साथ बदतमीज़ी करती हूँ, तो इसका क्या कारण है? ज़रा इसके बारे में थोड़ा बताएँ। तो इसका कारण साफ है कि जो गुस्सा होता है वो व्यक्ति का नेचुरल रिएक्शन होता है। पहले तो ये समझना पड़ेगा कि गुस्सा आता क्यों है। गुस्सा तब आता है जब आपने कुछ सोचा होता है कि कोई काम किसी तरीके से होगा, स्पेसिफिकली उसी तरीके से होगा जैसा आपने सोचा होता है या उम्मीद की होती है, लेकिन दूसरा व्यक्ति उस तरीके से वैसा काम नहीं करता, तो आपकी जो उम्मीद होती है उसको चोट पहुंचती है, तो आपको गुस्सा आता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप सड़क पे भी चल रहे हैं तो आपको लगता है कि लोग तरीके से चलें, एक दूसरे में टक्कर ना मारें, और कोई व्यक्ति गलती से आपसे टकरा जाता है तो आपको गुस्सा आ जाता है। इसी तरीके से आप कुछ भी समझ लीजिए कि जैसे दो लोग हैं, दो दोस्त हैं, अगर कोई आपको अटेंशन नहीं देता है, आप किसी को इज़्ज़त देते हो, आप भी उससे एक्सपेक्ट करते हो कि वो आपको इज़्ज़त दे, लेकिन वो दूसरा अगर आपको इज़्ज़त ना दे तो आपको बुरा लगेगा, आपको गुस्सा आएगा, क्योंकि आप जब किसी को इज़्ज़त देते हो तो आप उससे ये उम्मीद करते हो कि वो भी आपको इज़्ज़त दे। अब वो व्यक्ति एक बार अगर इज़्ज़त नहीं दे रहा है, आप थोड़ा सा गुस्सा आएगा, आप कंट्रोल करोगे। कुछ लोग कंट्रोल करते हैं, कुछ लोग कह देते हैं, लेकिन जो लोग कंट्रोल करते जा रहे करते जा रहे हैं, उनकी भी एक लिमिट है, एक लिमिट के बाद वो कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। और वो जो गुस्सा धीरे धीरे इकट्ठा किए जा रहे हैं, वो एक दिन गुस्सा बाहर निकलेगा और बुरी तरीके से बाहर निकलेगा और दूसरे को अच्छे से चोट पहुंचाएगा। दूसरे को समझ में नहीं आएगा कि ये तुमने गुस्सा किस बात का कर दिया। जब उसको समझ नहीं आएगा, उसको बुरा लगेगा कि आपने उसके ईगो पे चोट करी, अहम को चोट करी, तो फिर वो भी आपके साथ बदतमीजी करेगा। तो यहाँ पे समझने की बात है कि जब लोग किसी वजह से बुरा महसूस करते हैं, बुरा फील करते हैं, उनको लगता है कि जैसा होना चाहिए वैसा नहीं हो रहा, तो उनको ऐसा लगता है जैसे सोचने समझने की ताकत वो गंवा देते हैं।
जैसे दिमाग कुछ सोचने और समझने की स्थिति में ही नहीं रहता और उसके सामने बस उसको ऐसा लगता है कि ये कैसे हो गया, ये क्यों हो गया, फिर आदमी चीखने चिल्लाने लगता है। वो चीखना चिल्लाना इस बात का संकेत है कि व्यक्ति का खुद पे कोई नियंत्रण ही नहीं है। ये आपने भी सुना होगा कि लोग कहते हैं कि जो लोग गुस्सा करते हैं वो कमज़ोर होते हैं। वो कमज़ोर क्यों बोलते हैं उनको? वो कमज़ोर इस वजह से होते हैं क्योंकि उनका सेल्फ कंट्रोल कुछ होता ही नहीं है, वो खुद पे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, वो वीक हैं। वीक क्या है? वो लोग नहीं है वीक, उनका सेल्फ कंट्रोल वीक है। और जिनका सेल्फ कंट्रोल वीक होता है वो व्यक्ति दूसरों के लिए इतने खतरनाक नहीं होते जितने कि वो खुद के लिए होते हैं। दूसरों को तो नुकसान कर ही देते हैं, वो कर सकते हैं, लेकिन खुद को भी अच्छे से नुकसान पहुंचा देते हैं। क्योंकि गुस्से में आपको समझ ही नहीं आता कैसे रिएक्ट करना है, क्या सोच समझ के तो कुछ व्यक्ति करता ही नहीं, उसको तो बस ये होता है नुकसान करना है, दूसरे का नुकसान करना है। या गुस्से में कोई किसी का फ़ायदा करने की सोचता है कि किसी का फ़ायदा करना है, किसी का अच्छा करना नहीं। आपने भी अगर महसूस किया होगा तो बस आपके दिमाग में यही आता होगा कि बस तोड़ फोड़ करनी है कैसे भी करके। यहाँ तो लोग, कुछ लोग तो खुद को ही नुकसान पहुंचाने लग जाते हैं, कुछ दूसरे को तोड़ फोड़ना शुरू कर देते हैं। अब व्यक्ति को पता है कि मार पिटाई नहीं कर सकता तो वहाँ पे वो ज़ुबानी लड़ाई शुरू कर देता है, गाली गलौज करता है। अब गाली गलौज देने का पर्पज़ ये होता है कि दूसरे को नीचा दिखाएं, दूसरे को ये महसूस कराएं कि तुमने मेरी इंसल्ट करी, तुमने मेरी ईगो को चोट करी, तुमने मेरे अहम को चोट करी, तो मैं भी तुमको नीचा दिखाऊंगा, मैं भी तुम्हारी बेइज्जती करके जो तुम्हारी ईगो है, जो तुमको लगता है कि तुम्हारी इज्जत होनी चाहिए, क्योंकि जब आप किसी की इज्जत करते हैं दूसरे को अच्छा लगता है, तो आपको पता है कि इसकी बेइज्जती करी तो इसको बुरा लगेगा, क्योंकि इसकी वजह से आपको बुरा लगा, तो अब आप उसको बुरा महसूस करवाना चाहते हैं और फिर आपको शांति मिलेगी कि ठीक है, मेरे को बुरा लगा, अब मैंने भी उसको बुरा महसूस करवा दिया, अब ठीक है। जब तक लोग महसूस ना करवाएं उनके दिमाग में चलता रहता है कि यार मेरा बुरा हो गया, मैंने कुछ नहीं किया तो मैं कमज़ोर हूँ। तो ये कमज़ोर इस तरीके का जो माइंड सेट है, ये सोच ही है व्यक्ति की जो कि उसको गलत काम करने के लिए मजबूर कर देती है, क्योंकि उसकी सोच ही ऐसी है कि जो कि उसका ही नुकसान करती है। यहाँ पे जो ज़रूरी बात समझने की है, जो लोग आम तौर पे गलती करते हैं, जैसे कि सवाल किया है कि अगर कोई मेरे को गाली देता है तो मैं इसको पर्सनली क्यों ना लूँ। जब गाली मेरे को दी जा रही है तो आप ले लो पर्सनली। पर्सनली लेके आपको अगर खुशी मिलती है, अच्छा अच्छा लगता है तो लो पर्सनली, खूब लो। लेकिन उसके बाद होगा क्या? किसी को आपके ऊपर गुस्सा आया, जाहिर सी बात है या तो आप कुछ गलत कर रहे हो या दूसरे को लगा उसके अकॉर्डिंग आप कुछ गलत कर रहे हो।
और वो आपको रोकना चाहता है, आप रुक भी नहीं रहे हो, उस वो समझा रहा है या उसको समझाना नहीं आ रहा, या वो समझा रहा है पर आप समझना नहीं चाहते, किसी भी वजह से दूसरा जो चाहता आप वैसा नहीं करते। अब दूसरे को समझ नहीं आ रहा, जब समझ नहीं आता तो फिर गुस्सा आता है, जब समझ नहीं आता तो गुस्सा आता है, तो वो गुस्सा करेगा, वो आपको गाली गलौज करता है। गालियाँ क्या होती हैं? गालियाँ एक तरीके से बदतमीज़ी होती है, बेइज्जती करना होता है। तो वो आपकी बेइज्जती करेगा। बेइज्जती इस वजह से की जा रही है क्योंकि ये इस चीज़ को पर्सनली इस वजह से नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आप इस चीज़ को समझो कि गालियाँ दे क्यों रहा है। वो गालियाँ इस वजह से दे रहा है क्योंकि वो हर्ट महसूस कर रहा है, उसको तकलीफ है किसी चीज़ की, वो वो किसी बात को उसे बुरा लगा है। गालियाँ सिर्फ अगर आप इस चीज़ को गालियों के शब्दों पे ना जाके उस जज्बात पे जाएं, उस भावनाओं को समझें कि कोई आपको बुरा महसूस करवाना चाहता है क्योंकि उसको बुरा लगा, तो आप शब्दों को इतना ध्यान मत दें, शब्दों के ऊपर ना जाएं, शब्दों के पीछे जो छिपे हुए भाव हैं उसको समझो। गालियों को इसलिए मैं कहता हूँ पर्सनली नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो बस एक किस्म का इंडिकेशन है कि आपने कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से दूसरे को बुरा लग गया। अब उसको बुरा लगा तो उसके दिमाग में जो नेचुरल रिएक्शन होता है वो ये होता है कि मैंने भी इसको बुरा फील कराना है। तो कुछ लोग इग्नोर करके बुरा फील कराते हैं, कुछ लोग इंसल्ट करते हैं, कुछ लोग छोड़ देते हैं। तो अगर अब उसने आपके साथ बदतमीजी करी, गाली गलौज करी, अब आपको बेइज्जती महसूस हुई क्योंकि आपने सोचा था कि आपके साथ इज्जत से बात हो, अब आपकी इंसल्ट हो रही है, तो अब आपको भी है कि मुझे भी बुरा फील कराना है। तो ये बुरा फील कराने के चक्कर में दोनों लोग अपना अच्छे से डैमेज कर लेते हैं और समझदारी इसमें कुछ नहीं है। कुछ लोग तो इस वजह से भी गुस्सा करते हैं कि अगर मैंने गुस्सा ना किया तो लोग जो देखने वाले लोग हैं वो क्या सोचेंगे। देखने वाले लोगों का तो एंटरटेनमेंट हो रहा है, अपना सोचना है ना, अपना हमारा क्या फ़ायदा हो रहा है, हमें क्या शांति मिल रही है, हम सुकून, हमारी ज़िंदगी में सुकून आ रहा है, और क्या गुस्सा करने से जो मेन प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गई क्या। समझदारी ये होती है कि कोई गुस्सा करता है, आप समझो कि वो गुस्सा क्यों कर रहा है, उसे किस बात का बुरा लगा। आप शांति थोड़ी देर इस सिचुएशन को ऐसे देखो कि आप गुस्सा नहीं कर रहे हो, आप शांत उस व्यक्ति को देख रहे हो और आप समझने की कोशिश कर रहे हो ये क्यों परेशान है, इसको क्या बात, कौन सी बात बुरी लगी, क्या तकलीफ़ है इसको। आप उससे पूछ सकते हो कि चलो ठीक है तुमने गुस्सा किया, कोई बात नहीं, इसके बारे में तो बाद में बात कर लेंगे, पहले मुझे ये बताओ तुम्हें गुस्सा किस बात का आया, थोड़ा मुझे बताओ, मैं समझना चाहता हूँ। इस तरीके से आप बात करो, थोड़ा वो व्यक्ति थोड़ी देर उसे लगेगा कि अच्छा मेरे साथ तमीज़ से बात कर की जा रही है, तो वो भी मजबूर हो जाएगा आपके साथ तमीज़ से बात करने के लिए।
तो जब आपके साथ वो तमीज़ से बात करेगा, वो बोलेगा कि तुमने ये किया, मेरा दिमाग ख़राब हो गया, मैंने ऐसे रिएक्ट किया, तो फिर आप उसको बोल सकते हो कि देखो यहाँ पे कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई। आप मतलब आप पहले उससे सवाल करो, सवाल करने के बाद अच्छे से समझ लो उसका जो पर्सपेक्टिव समझ लिया, फिर उसको आप अपना पर्सपेक्टिव बताओ कि मुझे ऐसा लगा, मैंने ऐसा समझा। तो जब आपने अपना पर्सपेक्टिव बताया, दूसरे ने अपना समझा, तो काफ़ी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाती है। रीज़न ये होता है कि जो हमारे को एक गलत फहमी होती है कि हमको लगता है जैसे हम सोचते हैं दूसरा भी वैसे सोचता है, लेकिन ऐसा नहीं है। सभी जो लोग होते हैं उनका अपना एक लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग होता है, उनका लेवल ऑफ एक्सपीरियंस होता है, उनकी समझ होती है। तो उनको नहीं पता, उनका जितना लाइफ का एक्सपोजर है उसके हिसाब से वो अपना अंदाज़ा लगा लेते हैं। अब मान लीजिए सपोज़ आपने किसी को मैसेज किया, दूसरे व्यक्ति ने आपका मैसेज का रिप्लाई नहीं किया, आप कुछ भी अंदाज़ा लगा लो, आप सोच सकते हो कि ईगो दिखा रहे हैं, एटीट्यूड दिखाया जा रहा है, इग्नोर किया जा रहा है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि दूसरा व्यक्ति का जो पास्ट एक्सपीरियंस है मैसेजेस से रिलेटेड वो अच्छा ना रहा हो और उसे उसे लगता हो कि कहीं फिर से जो पास्ट एक्सपीरियंसेस हैं फिर से रिपीट ना हो जाएं, फिर से बेवजह उसको फालतू का स्ट्रेस फेस ना करना पड़े। क्योंकि फालतू का स्ट्रेस फेस किया तो व्यक्ति को एक नेगेटिव मेमोरी क्रिएट हो जाती है, वो वो फिर से वो स्ट्रेस नहीं चाहता, तो इस वजह से वो ना रिप्लाई कर रहा हो। तो इसमें क्या समस्या है? इसमें व्यक्ति की पर्सनल एक्सपीरियंस समस्या है, वो किसी को जानबूझ के इग्नोर नहीं करता, लेकिन दूसरा व्यक्ति उसको पर्सनली ले ले। तो यही मिसअंडरस्टैंडिंग का मेन रीज़न होता है। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, वो सारी बात अपने ऊपर लेके चलते हैं, लेकिन वो ये नहीं समझते कि किसी व्यक्ति की अपनी एक समस्या भी हो सकती है। किसी के पास टाइम नहीं है, किसी के पास वक्त ही नहीं मिलता काम से कि किसी को रिप्लाई करे, और वो शायद ऐसा समझता है कि अगर रिप्लाई किया जाए तो फिर लंबी बातें होंगी और फिर अगर रिप्लाई ना करें तो लोगों को बुरा लग जाता है। तो एक बात है, कोई कैसे भी समझ सकता है, कोई कैसे भी गुस्सा कर सकता है, लेकिन समझने वाली बात यह है कि जब तक आप दूसरे का पर्सपेक्टिव सुन नहीं लेते तब तक अपनी कोई अजम्पशन नहीं बनानी चाहिए, और बनाते भी हो तो उसको फाइनल नहीं समझना चाहिए। अच्छा, जब ये सब बातें क्लियर होगी तो फिर दूसरे व्यक्ति को आप कह सकते हो, जब आप प्यार से इज्जत से बात करोगे तो दूसरा व्यक्ति सुनेगा आपको, फिर आप भी कह सकते हो कि देखो जो तुमने किया, सपोज अगर मैं आपके साथ करती या करता आपको कैसा लगता। फिर दूसरा व्यक्ति सुनेगा और आपको कहेगा कि आप सही कह रहे हो, बुरा लगता, और फिर आप उस समस्या के समाधान के बारे में सोचें।
ऐसे ही समझदार लोग सिचुएशन के साथ सिचुएशन को नॉर्मल कर देते हैं और जो समझदार नहीं होते, ना समझ होते हैं, वो मार पीट गाली गलौज करके सिचुएशन को और बुरी तरीके से ऐसे कर देते हैं कि जैसे बस अब बुरी हालत। खुद के लिए भी स्ट्रेस और दूसरे के लिए भी स्ट्रेस क्रिएट करना। तो समझदारी यही है कि कोई आपको गाली देता है, पर्सनली लेने की ज़रूरत ही नहीं है। गाली देने से क्या फ़र्क पड़ जाता है? अगर कोई आपको नालायक बोल देता है तो आप नालायक हो जाओगे क्या, अगर आप समझदार हो तो? और अगर आप समझदार हो ही नहीं, अगर आपको कोई समझदार बोल दे तो आप समझदार हो जाओगे क्या? अगर आपके ऊपर इन शब्दों का असर पड़ता है तो इसका मतलब साफ है कि आपका जो खुद से रिश्ता है ही नहीं, आप एक धोखे में जी रहे हो, आप खुद को जानते ही नहीं हो, समझते नहीं हो। जिस दिन खुद को जानने और समझने लग गए तो आपको पता है कि आपकी क्या खूबी है, क्या कमी है। आपको फ़र्क ही नहीं पड़ेगा कि कोई आपकी बेइज्जती कर रहा है, क्योंकि आपको पता है आप में खूब आपकी क्या खूबियाँ हैं, क्या कमियाँ हैं, आपको पता है और आप उनके ऊपर काम भी कर रहे हो। अगर सपोज़ आपको कोई कह देता है कि यार तुझे तो गुस्सा बहुत आता है, तेरे को तो कंट्रोल नहीं कर पाते तुम, अगर आपको पता है कि हाँ मेरे में कमी है ये, तो आप ऐसा मत सोचो ना कि मुझे सुनाया जा रहा है। अगर सुनाया भी जा रहा है तो सही सुनाया जा रहा है ना, कर लो दूर उस कमी को, दूर कर लो फिर आप। और अगर दूर कर लोगे उसके बाद भी लोग सुनाएंगे तो फिर क्या क्या तो फिर क्या फ़र्क पड़ता है, सुनाते रहो। हमने तो अपने ऊपर काम कर लिया ना। लोगों को अपने ऊपर काम नहीं करना, दूसरों को चेंज करना है। दूसरों को चेंज इस वजह से करना वो आसान है ना, बोल तो ज्ञान दे दो दूसरों को, ज्ञान देना अच्छा लगता है, आसान है, लेकिन खुद के ऊपर काम करना, अरे इतना मुश्किल काम ये कैसे कर लेंगे। तो कुल मिला के बात है ये, मॉरल ऑफ the story जो है वो ये है, गुस्से को काबू करना कोई आसान काम नहीं होता। गुस्सा और डर, ये दो इमोशन सबसे खतरनाक इमोशन होते हैं और डिफ़िकल्ट इमोशन होते हैं कंट्रोल करने के लिए, और इनको कंट्रोल करने के लिए वक्त लगता है और प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है, माइंडफुलनेस की ज़रूरत पड़ती है, खुद को समझाना पड़ता है कि मुझे गुस्सा नहीं करना, मुझे शांत रहना है। ये प्रैक्टिस से आता है। ऐसा नहीं होता कि आप सोचो कि मुझे गुस्सा नहीं करना और आपको गुस्सा आना छूट गुस्सा आना छूट गया, आएगा ही नहीं। सबसे पहले तो आपको शब्दों पे ध्यान नहीं देना, आपको समझना है कि शब्दों से कुछ नहीं होता। आपको कोई समझदार कहने से आप समझदार नहीं हो जाओगे और आपको कोई नालायक कहने से आप नालायक नहीं हो जाओगे। आप जो हो आपको अच्छे से पता है। अगर आप खुद को जानते हो तो आपको पता है और आप खुद के ऊपर काम करते हो, सेल्फ इम्प्रूवमेंट करते हो, तो फिर इन बातों से आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर कोई आपको गाली देता है तो आप गालियों पे ध्यान ना दे के आप ये सोचो कि क्यों गाली दी जा रही है, क्या आप कुछ गलत कर रहे हो या दूसरा को लगता है ऐसा कि आप गलत कर रहे हो। अपना पक्ष बताओ, अपनी पक्ष समझाओ, उसका समझो। समझदार लोग ही समझने का काम करेंगे, ना समझ नहीं समझता, वो समझना ही नहीं चाहता, वो सोचना ही नहीं चाहता। तो बस ये थी मेरी सोच जो मैंने आपको बताया। और अगर आप कुछ समझे इस चीज़ से तो अच्छी बात है, नहीं समझे तो मैं और मुझे नहीं लगता <laughs> मैं कुछ समझा सकता हूँ इस विषय पे। Thank you.